मध्यप्रदेश में बदमाशों के होसले इस कदर बुलंद हैं कि एक बदमाश ने अपनी बुलेरो से एक पुलिस वाले को कुचल कर उसकी जान ले ली ये बदमाश पेट्रोल भरवाकर बिना पैसे दिये भाग रहा था और जब ASI नरेश शर्मा ने उसे रोकने की कोशिश क महुल जीर के पास चेक पोस्ट पर तैनात ASI नरेश शर्मा को अपनी गाड़ी से कुचल दिया गंबी रूप से घायल ASI नरेश शर्मा की इलाज की दौरान मौत हो गई इस बदमाश को पकड़ने के लिए ही महुल जूर थाने के पास ASI नरेश शर्मा और उनकी टीम ने च किया गया इस मामले में मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने शहीद ASI के परिवार को एक करोड की आर्थिक सहायता देने का एलान किया है जिला चिंदवाडा के थाना माहुलजर में आज सूचना सुबह की टाइम पराप्त हुई थी कि न्यूटन चौकी से कोई गाड़ी बुलेरो केमपर एक्सिरेंट करके फरार हुई है उसको रोकने के लिए माहुलजर थाने के सामने चेकपॉइंट लगाया गया था जिसमें ASI नरेश कुमार शर्मा जी और अन्य थाने का स्टाफ मुझूद था चेकपॉइंट को देखकर गुलेरो केमपर के ड्राइवर ने गाड़ी और तेज की और नॉकडाउन करने कोशिश की बैरिकेड को इस प्रोसेस में ASI नरेश हर्मा जी को गाड़ी के द्वारा चोट पहुँचाए गई और गंभीर सिती को देखते हुए उनको ततकाल चिनवाडा रेफर किया गया गाड़ी को भिरासत में ले लिया गया है और ड्राइवर भी पुलिस कस्टेडी में है 307 का केस भी उसे खिलाफ रेजिस्टर किया गया है उसकी गतिदी को देखकर अभी मैं चिनवाडा हस्पिताल में ही आया हूँ और हमें अभी सूचना मिली है कि unfortunately he is no more तो इसको ध्यान में रखते हैं आगे करवाई की जाएगी और सक से सक करवाई पलिस उनिश्चित करेगी मामने पर जो प्रिलिमरी जानकारी प्राप्थियों यह है कि जो ड्राइवर था इसका नाम लोगजीत सिंग है ये गाडरवान अरसिंगबुर का रहने वाला है वो लेरो कैम पर गाड़ी लेकर ये न्यूटन चौकी के पास पेट्रोल प्रम में डीजल ड़ाने गया था बिना पैसे दिये वहां से भागने कोशिश करा था जिस प्रोसेस उसमें वहां भी किसी को चोट पहुँचाई और उसी की सूचना जो प्राप्थूीती माहुल जर में उसी को रासत में लेने के लिए ही चेक पॉइंट लगाया गया था तो और उसके बाद ही बागे का घटना करम आप देख रहे हैं डखल न्यूज